दोस्तों, इस दुनिया में तरह तरह के रीति रिवाज और धार्मिक अनुष्ठान किए जाते हैं। ऐसे में जापान में भी एक विचित्र त्योहार को मनाया जाता है, जिसे हम Penis Festival कहते हैं। इसको जापान में कानामारा मात्सुरी के नाम से जाना जाता है। श्रद्धालु लोग लिंग के आकार की एक प्रतिमा को लेकर कावासाकी, जापान की गलियों और शहरों में परेड निकालते हैं। इस त्योहार को हर साल अप्रैल के पहले रविवार को मनाया जाता है। पौराणिक कथा के अनुसार एक राक्षसी एक महिला की योनि में छिपी थी। उसके दांत बहुत तेज थे। उसने दो पुरुषों से प्यार किया और उनकी शादी की रात में उनके लिंग को काट दिया। उसके बाद महिला ने एक लोहार से संपर्क किया। लोहार एक लोहे का एक लिंग बनाकर राक्षसी के दांत को तोड़ दिया। उसी लिंग को एक मंदिर में रख दिया गया जिसका नाम कानामाया मंदिर है और तब से यह विचित्र त्योहार मनाया जाता है।